Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Olga Tellis versus Bombay Municipal Corporation वाले टॉपिक को। अभी तक हमने क्या पढ़ा? अभी तक हमने देखा, समझा चीजों को कि किस तरह से Judiciary जो है, हमारा जो जुडिशियल सिस्टम है वो बना हुआ है, क्या क्या मतलब कैसा स्ट्रक्चर है उसका, ठीक है, अलग अलग ब्रांचेस होती हैं। फिर उसके बाद में लास्ट वीडियो में हमने एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस किया था कि does everyone have equal access to court, ठीक है, क्या हर इंसान की इक्वल एक्सेस है कोर्ट तक, कि क्या हर इंसान पहुंच सकता है कोर्ट तक? तो हाँ भी और ना भी। क्या कहना चाह रहे हैं हाँ भी और ना भी से? तो हाँ, इंसान तो जा सकता है, मतलब कोर्ट तो हर इंसान को आ, मतलब हर इंडिविजुअल को, हर सिटीजन को इक्वल फ्रंट पे जस्टिस प्रोवाइड करेगा, ठीक है, चाहे वो कोई भी हो। लेकिन प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स होती है बहुत ज्यादा, पैसे की कमी, टाइम की कमी, ठीक है, नॉलेज की कमी। तो हर इंसान क्या अब इस इन सारी कमियों के साथ में जस्टिस को पा सकता है? तो एक बड़ा सा ना लिख सकते हैं हम, ठीक है। तो इस तरह से ये प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स थी। अब उन सारी प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स में एक और प्रॉब्लम है, ठीक है, जो एक केस के थ्रू हम पढ़ेंगे, समझेंगे, ठीक है, और ये लास्ट टॉपिक भी है आपके चैप्टर का। फाइन, तो देखो क्या है यहाँ पे, there are also court judgments that people believe work against the best interest of common person. क्या होता है कि कुछ जजमेंट्स, किसकी जजमेंट? कोर्ट ही जजमेंट देगा, आप और मेरी जजमेंट से क्या होता है? तो कुछ जजमेंट कोर्ट्स की ऐसी भी हुई है जो कॉमन पर्सन के इंटरेस्ट के अगेंस्ट में गई है। अब आप बोलोगे सर ये तो डेजावू हो गया है, कुछ पढ़ा पढ़ा सा लग रहा है। जी हाँ, आपने अगर देखा होगा तो अनपॉपुलर, कंट्रोवर्शियल और अनपॉपुलर लॉज जो थे, तो उसी तरह से कभी-कभी क्या होता है कि हमारा इंटीग्रेटेड नेचर है Judiciary का, बताया था मैंने इसी चैप्टर में आगे। तो इंटीग्रेटेड नेचर होने के कारण क्या है कि जो जजमेंट आपने, आपके डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने दिया आप उसे चैलेंज कर सकते हो हाई कोर्ट में, हाई कोर्ट के जजमेंट को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर सकते हो। लेकिन तीनों के जजमेंट जो है तो वो क्या है, एक मतलब जो हायर कोर्ट्स हैं तो उनके जजमेंट प्रिवेल करेंगे, मतलब डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के ऊपर हाई कोर्ट का और हाई कोर्ट के ऊपर सुप्रीम कोर्ट का, ठीक है, और हमारे Judiciary इंटीग्रेटेड है। अब कभी-कभी क्या होता है कि हाई कोर्ट कुछ बोलता है, सुप्रीम कोर्ट कुछ बोलता है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट कुछ बोलता है, तो इस कारण से क्या होता है कि कॉमन जो सिटीजन उनके लिए प्रॉब्लम भी क्रिएट हो जाती है। उसका एक एग्जांपल है Olga Tellis versus Bombay Municipal Corporation का, ठीक है। ये केस को समझिए, केस की मैं आपको एक आउटलाइन बता देता हूं। क्या होता है, Bombay Municipal Corporation डिसीजन देती है कि जो फुटपाथ है, पावमेंट जो है, तो वहां पे जो भी स्लम ड्वेलर्स हैं या फिर जो लोग रह रहे हैं उन्हें वहां से हटाया जाए, इविक्ट किया जाए, उन्हें वहां से हटा के कहीं और आ, मतलब कहीं और बैठाया जाए भी नहीं, बस उन्हें वहां से अपने वो जो फुटपाथ पे घर बना के रखे उन्हें वो खाली करना होगा। ये कोर्ट ने जजमेंट दे दिया। तो क्या होता है कि judgment on eviction of slum dwellers, तो जो स्लम ड्वेलर्स थे, ठीक है, जो जो कि झोपड़ियों में घूमते रहते थे, घूमते रहते थे इन द सेंस कि कभी इस फुटपाथ पे यहाँ पे सामान बेचा उन्होंने कुछ, ठीक है, कभी आगे चले गए, तो इस तरह से जो स्लम स्लम ड्वेलर्स होते थे उन्हें हटने के लिए कह दिया, कोर्ट ने कह दिया। अब देखो क्या होता है, तो the same time some judgments try to protect the livelihood of slum dwellers. अब क्या होता है कि जब ये लोकल लेवल पे जो कोर्ट्स ऐसी जजमेंट दे देते हैं तो लोग हायर लेवल पे जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं कि हमारा फंडामेंटल राइट है क्या कि हमें जीने का अधिकार हो। लेकिन अब क्या हो रहा है कि Judiciary जो है तो एक तरफ से हमें भगा रही है, फिर ये दूसरी Judiciary के पास में गए तो दूसरी Judiciary ने प्रोटेक्शन दिया। मतलब सुप्रीम कोर्ट उन्हें कैसे प्रोटेक्शन देता है, तो ये Olga Tellis versus Bombay Municipal Corporation का केस से समझो, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट क्या कहता है, right to livelihood as a part of right to life, ठीक। सुप्रीम कोर्ट बताता है कि राइट टू लाइवलीहुड जो है आपका जो जीने का अधिकार है, ठीक है, वो as a part of right, मतलब जीने का अधिकार जो है तो उसमें आपका एक अधिकार ये भी कि आप सही तरह से जी सको, ठीक है, आपके पास काम और रहने की जगह हो, ठीक, लिविंग स्पेस होना चाहिए एक। अब क्या होता है, सुप्रीम कोर्ट ये बताता है, ठीक, Olga Tellis versus Bombay Municipal Corporation case में कि जो स्लम डेवलर्स हैं तो सम स्लम डेवलर्स को क्या प्रॉब्लम फेस करना पड़ती है कि पहली बात तो इकोनॉमिकली साउंड नहीं है, पैसा नहीं है। दूसरा क्या है कि वो शहर को साफ करने में सारी चीजों में इनमें लगे हुए हैं, ठीक है, और अब उनके पास रहने की जगह नहीं है तो कहां जाएंगे, उन्हें शहर भी संभालना एक तरह से देखा जाए तो they are nursing the city, ठीक है। तो उस सेंस में क्या है, उस सेंस में सुप्रीम कोर्ट जजमेंट देता है कि उन्हें जीने का अधिकार तो है, ये तो मतलब यूनिवर्सली एक्सेप्टेड राइट हो गया, राइट टू लाइफ। अब राइट टू लाइफ में सिर्फ ये नहीं है कि मियर एनिमल एग्जिस्टेंस की तरह आप जीते रहो बस, कि जानवरों की तरह जी तो जानवर भी रहे, तो आप ऐसा नहीं कि बस जीने का अधिकार है तो आपका मर्डर कोई नहीं करेगा, मर्डर करेगा तो हम आपकी आपके फेवर में आपके फंडामेंटल राइट वॉलेट होने का जजमेंट सुना देंगे बस। लेकिन आपको जब जीने का अधिकार दिया है तो उसमें आपको सारी चीजें होना चाहिए, ठीक है। Life means something more than merely animal existence, ये एक बहुत अपने आप में एक बहुत गहरा स्टेटमेंट है। क्या, life means something more than merely animal existence, सिर्फ जानवर की तरह जीने का मतलब लाइफ नहीं होता है, उससे कुछ ज्यादा होता है। क्या होता है कि खाना हो, ठीक है, आपका डेवलपमेंट हो, ठीक है, आपको एक सेफ एनवायरनमेंट मिले, रहने के लिए घर हो, ये सारी चीजें। अब इसीलिए आप देखते होंगे ना कि गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज आती है तो वो सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट से कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा जुड़ी हुई होती है। कैसे? अब प्रधानमंत्री आवास योजना आई है तो गवर्नमेंट क्यों लोगों को घर बना बना के दे रही है? क्योंकि ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी की लोगों के फंडामेंटल राइट्स हैं कि राइट टू लाइफ। अब जीने के लिए उन्हें घर भी चाहिए रहेगा ना, तो गवर्नमेंट सपोर्ट करती है इस तरह से। तो एक सुप्रीम कोर्ट जजमेंट देती है right to livelihood as a part of right to life, जिसमें क्या बोलती है, life means something more than mere animal existence, ठीक है, and the eviction of person from pavement और slum will inevitably lead to the deprivation of his means of livelihood. वो उनका जी मतलब आ, देखो अब ऐसा तो नहीं है कि उन्हें आप पावमेंट से फुटपाथ से हटा दोगे तो वो जाके कहीं किसी मल्टी में बहुत आलिशान फ्लैट ले लेंगे, नहीं रह सकते ना। तो उनका राइट टू लाइवलीहुड क्या है, उनका जी, जीवन यापन का तरीका क्या है कि उनके पास पैसा नहीं है, इसीलिए तो वो पावमेंट पे फुटपाथ पर रह के जीवन जी रहे हैं अपना। ये तो गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि गवर्नमेंट उन्हें व्यवस्थित तरह से क्या करके दे, अकोमोडेशन दे, ठीक है। तो ये राइट टू लाइफ में आता है। और ये Olga Tellis versus Bombay Municipal Corporation का पूरा केस था, जिसका मैंने क्रक्स आपकी जो बुक है एट्थ क्लास की Civics की बुक, उस हिसाब से मैंने आपको समझाया। आई होप चीजें समझ में आई है। चैप्टर यहाँ पे खत्म होता है। किसी प्रकार के डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.